Patel tech for you channel में आपकी हार्दिक स्वागत है। आज हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम आप लोग को Pm kishan samman nidhi yojana के बारे में डिटेल से जानकारी देते हैं कि कैसे अप्लाई किया जाता है। तो चलिए आइए, सबसे पहले आप अपने मोबाइल से क्रोम ब्राउज़र को ओपन कीजिए। उसमें आप गूगल में जाइए और गूगल में टाइप कीजिए P M Kisan dot G O V dot in. दोस्तों, आप नए हो हमारे चैनल में तो बिल्कुल सब्सक्राइब और लाइक करके जाइए ताकि हमारी मोटिवेशन बढ़ता रहे। तो चलिए आइए, ऐसे टाइप आपके सामने में Pm सम्मान निधि का फ्रंट पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको फार्मर कॉर्नर में जाना है। तो हमें अभी अप्लाई करना है तो न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन में क्लिक करना पड़ेगा। इसमें क्लिक करने के बाद हमको एक पेज ओपन होगा, जिस पेज में हमको आधार कार्ड और उसमें कैप्चर कोड को टाइप करना पड़ेगा। देखिए, अभी आधार कार्ड को हम टाइप करते हैं। आप भी अपने आधार कार्ड को सामने में रखिए। उसके बाद अपने जो अप्लाई कर रहे हैं, जो किसान हैं, उसका आधार कार्ड को आप बारीकी से टाइप कीजिए। अब टाइप करने के बाद इमेज कोड है, वो इमेज कोड को आप इसमें जैसे स्मॉल में है तो स्मॉल में, कैपिटल पे है तो कैपिटल पे आप उसमें टाइप कीजिए। टाइप करने के बाद क्लिक हर टू कंटिन्यू में आप क्लिक कीजिए। आप इसको इतना क्लिक करने के बाद आप, आप में अगर आप अप्लाई अभी तक नहीं किए हो तो आप में record not found with given detail और आएगा, तो इसको आप ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद आपको दो ऑप्शन आएगा, जिसमें record not found with given detail, do you want to registration on Pm Kisan portal. जैसे आप नहीं करना चाहते हो तो यस पे क्लिक कीजिए, अगर नहीं करना चाहते हो तो नो। तो अभी हम करना चाहते हैं तो यस पे हम क्लिक करते हैं। इसको आप क्लिक करने के बाद आपके सामने में एक पेज ओपन होगा, जिसमें आप अपने पूरा डिटेल को सबमिट करना पड़ेगा। देखते हैं हम, जैसे आप अपने राज्य या अपने पूरे ज़िले और विकासखंड के बारे में वो अपने पूरी जानकारी है उसको आप डिटेल में आपको सबमिट करना पड़ेगा। तो चलिए आइए, मैं आपको इस बॉक्स के माध्यम से मैं समझाता हूँ। सबसे पहले आपके सामने ऐसे टाइप एक पेज ओपन होगा। उस पेज में आप डिटेल रहेगा, फार्मर पर्सनल डिटेल, किसान का निजी जानकारी इसमें डालना है। तो आपको इसमें स्टेट है तो आप जैसे कि महाराष्ट्र से हो, बिहार से हो, बंगाल से हो, जहाँ से भी हो, आप इसमें क्लिक कीजिए। इसमें पूरी ऑप्शन आ रहा है, आप जहाँ से हो आप क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट, आपका जो ज़िला है उसको डालिए। उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट जो है उसको डालिए, आपका जो ब्लॉक है उसको डालिए, आपका जो गांव है विलेज उसको डालिए। उसके बाद किसान अपने नाम को डालिए, उसके बाद नीचे में आता है फार्मर टाइप। आप कैसे टाइप किसान हो, आप छोटे किसान हो, बड़े किसान हो, तो आप छोटे किसान हो तो आप स्मॉल वन टू हेक्टर वाले को आप क्लिक कर सकते हो। उसके बाद आप नीचे में आपको अपने अकाउंट नंबर सबमिट करना पड़ेगा। फिर हम इस साइड में आते हैं, आप कौन से हो, मेल हो फीमेल हो, उसके बारे में आपको टाइप करना पड़ेगा। आपका जो जहाँ ब्रांच कोड है, एफ आई सी कोड है, वहाँ उसको टाइप करना पड़ेगा। उसके बाद आप अपने जो एड्रेस है वो एड्रेस को यहाँ पे आप क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे कैटेगरी, कैटेगरी मतलब आप S T S C general जिसमें आते हैं उस कैटेगरी को आप यहाँ पे करना। बैंक नेम, बैंक नेम जैसे आप जो भी बैंक उसको सबमिट करते हो। उसके बाद वो डिटेल इतना पेज होता है जितना मैं बताऊँ। उसके बाद सबमिट फॉर आधार में आप क्लिक कीजिए, उसके बाद वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद सेकेंड है फार्मर अदर डिटेल, किसान का अन्य जानकारी, जिसमें आप अपने मोबाइल नंबर, जन्म तिथि और किसान का मदर फादर हस्बैंड जो नाम है उसको आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। उसके बाद आपका पर्सनल है तो सिंगल में क्लिक करें। अगर ज्वाइंट है, जैसे खाता, आपका खाता, जैसे आपका खाता है ज्वाइंट फैमिली में है, पूरा फैमिली उस खाते में है, तो आपको ज्वाइंट को क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद इसमें आप जो एड करना है तो उसको एड को क्लिक कीजिए। आप एड, एड को क्लिक करने के बाद आपके सामने में एक ऑप्शन आएगा। उस ऑप्शन में जिस सामने में आएगा उसमें होगा आपका आप पंजीयन, जो आपका खाता नंबर होगा उसको डालना पड़ेगा। और आपका जैसे हेक्टेयर है, आप अपने जो खाता है उस खाता से आप देख सकते हो। किसान लोग को पूरी जानकारी होगा कि उनके पास कैसे कैसे खाते हैं उसके बारे में। सर्वे खाता नंबर, सर्वे खाता नंबर मतलब आपके पास जो पर्ची होगा उस पर्ची से आप अपने खाता नंबर को यहाँ पे लिख सकते हैं, लिखेंगे। उसके बाद खसरा नंबर, खसरा नंबर होगा उसको लिखेंगे। उसके बाद एरिया हेक्टेयर, जैसे zero point five, zero point zero zero ऐसे कुछ हेक्टेयर रहते हैं, उसको यहाँ पे क्लिक करते हैं। उसके बाद एट को क्लिक कीजिए। एट को क्लिक करने के बाद अब इसको राइट क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपको केवल सेव क्लिक करना पड़ेगा। आपको सेव को क्लिक करने के बाद आपका सबमिट हो जाएगा, पूरी तरह सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपको अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद जैसे जी डिस्ट्रिक्ट से अगर आपको अप्रूवल मिल जाता है तब आपको बिल्कुल 2000 किस्तों किस्तों में आपको सम, किसान सम्मान योजना के तहत आपको राशि प्राप्त होगा। दोस्तों thank you दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको जानकारी चाहते हैं कि कैसे अप्रूवल मिले तो बिल्कुल हमें हमारे इनबॉक्स में कमेंट कीजिए, हम आपको फिर से इसके बारे में पूरी डिटेल से जानकारी देंगे। धन्यवाद दोस्त।